Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों आज का जो वीडियो है ये वीडियो ना केवल सिविल इंजीनियर के लिए है, बल्कि ये एक मैकेनिकल इंजीनियर के लिए भी ये बहुत अच्छा हो सकता है, इलेक्ट्रिकल engineering के लिए भी बहुत अच्छा हो सकता है और ComputerScience वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। engineering के हर एक डोमेन के लिए मैं जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा। अगर ये आप करते हैं तो काफ़ी हद तक आप सक्सेस हो सकते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात ये कि जैसे हम लोग गवर्नमेंट, जैसे हमारा फाइनल ईयर कंप्लीट होता है उसके बाद हम क्या करते हैं, गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करने लगते हैं। कुछ लोग एस एस सी के लिए करते हैं, कुछ लोग S S C, J E, R R B या तरह तरह के अलग अलग एग्जाम के बारे में देखने लगते हैं। दोस्तों उसमें प्रॉब्लम नहीं है, आप एग्जाम के लिए तैयारी करो, लेकिन कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका है तो आपको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा। अगर आप सक्सेस हो जाते हो उसके लिए बेस्ट विशेष है मेरे तरफ से, बट अगर आप नहीं होते हो और तब आप निराश मत हो। अगर आप engineering कॉलेज में हो तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छा हो सकता है। क्यों अच्छा हो सकता है? क्योंकि आप अभी से ही स्टार्ट कर दो कुछ चीज़ें सीखना जिसके थ्रू आपका कैरियर काफ़ी हद तक ऊपर जा सकता है। ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हर एक इंजीनियर को सीखना चाहिए जिससे कि उसके कैरियर में ग्रोथ हो सके। दोस्तों बात करता हूं सबसे पहले civilengineering से। सिविल के वजह से मैंने काफ़ी ढेर सारे वीडियो बनाए हैं, बट थोड़ा सा मैं civilengineering को भी कवर करना चाहूँगा इस वीडियो में। सबसे पहले मैं बात करूं अगर सिविल इंजीनियर के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is autocad. दोस्तों autocad आप फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में तो जरूर ही सीख लो। सेकेंड ईयर में आपका engineering ग्राफिक्स का सब्जेक्ट हो सकता है, जैसा कि मेरे सिलेबस में था। तो अगर आप उस टाइम पे autocad सीख लेते हो तो आप समझ भी नहीं सकते आपका कितना फायदा होगा। उसके बाद अगर आपको स्ट्रक्चर में जाना है तो आप staad.pro सीख लो या etabs सीख लो। कॉलेज के टाइम पे आप autocad और staad.pro खत्म करके रखो, और अगर आपको टाइम लगता है तो revit भी सीख लेना। अब इन तीनों सॉफ्टवेयर के थ्रू आपके पास एक स्किल आ गई है कि engineering कंप्लीट करने के बाद आप किसी भी जगह पे किसी भी कंपनी में जाके बोल सकते हैं कि I have a good skills of AutoCAD, staad pro and Revit, definitely they are going to hire you. हो सकता है कम पैकेज दे, हो सकता है ज़्यादा दे। अगर कम देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि अभी आपने काम नहीं सीखा है। काम सीखिए, स्किल्स और ऐड करिए और आप आगे की ओर जैसे इंडस्ट्री में जाएंगे आपका एरिया बूम होता जाएगा। फिर आप etabs, SAP two thousand, M S P, Primavera या बहुत ढेर सारे आगे सॉफ्टवेयर है जिनके बारे में मैंने बहुत पहले बताया भी है कि स्ट्रक्चर इंजीनियर कैसे बनते हैं या इंटरव्यू के क्वेश्चन उसमें कैसे पूछे जाते हैं, उन सबको आप देख लीजिएगा।
बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियर की। दोस्तों मैकेनिकल engineering करने के बाद काफ़ी लोगों को मैं देखता हूँ कि वो लोग क्वालिटी मैनेजमेंट वगैरह वगैरह में जाते हैं और वहाँ पे एक दो साल करने के बाद उनको लगता है कि इसमें तो मेरा ग्रोथ ही नहीं है, क्वालिटी चेक में या प्रोडक्शन में। देखते होगे आप, प्रोडक्शन में भी उनको प्रॉब्लम होती है, उसमें भी होती है, लाइक आपके क्वालिटी में भी होती है और मार्केटिंग में भी उनको प्रॉब्लम जाती है। तो उनके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है कि वो डिजाइनिंग सेक्टर को चूज़ करें। डिजाइनिंग एक ऑफिशियल जॉब है, जैसे मैंने अभी सिविल को बताया वैसे ही मैकेनिकल के लिए अगर मैकेनिकल इंजीनियर सेकेंड ईयर में अच्छे से autocad सीख लेता है और थर्ड ईयर में सॉलिड वर्क अच्छे से सीख लेता है और फाइनल ईयर में catia अगर अच्छे से सीख लेता है, तो आपसे ये समझिए कि उसका जॉब जो है वो फिक्स होता चला जाएगा। उसका जो कमांड है ना, जैसे ही वो इंडस्ट्री में निकलेगा वो बोलेगा सबको कि I have a good knowledge of AutoCAD, SolidWorks and catia. सामने वाला इंप्रेस हो जाएगा कि अभी ये फ्रेशर है लेकिन इसके पास autocad का भी नॉलेज है, catia का भी है और सॉलिड वर्क का भी है। तो आपको छोटी सी छोटी नौकरी तो जरूर ही देगा, आपको खाली नहीं जाने देगा। क्यों? क्योंकि वहां पे जब इंटरव्यू आप देने जाओगे मैक्सिमम लोग बिना टेक्निकल स्किल्स के आएंगे और, और आप एक अच्छे लेवल पे autocad, सॉलिड वर्क्स और catia को सीख लिए हो तो आपके पास एक स्किल आ गई है। एक बार जॉब ले लो दोस्त, उसके बाद आपको क्या करना है, अपने आप को इम्प्रूव करना है। कैसे? inventor सीख लो, यूजेएनएक्स सीख लो, प्रोई सीख लो, ansys सीख लो। ये सारे सॉफ्टवेयर सीख के आप अपने आप को और बड़े लेवल पर जा सकते हो और ले जाके वहां पे अच्छे से काम को कर सकते हो। दोस्तों बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की। इलेक्ट्रिकल के काफ़ी स्टूडेंट मुझे कमेंट करते हैं, सर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के बारे में भी कुछ बताइए। इलेक्ट्रिकल engineering में भी बहुत इजीली आप जॉब पा सकते हो अगर आपको प्राइवेट सेक्टर में करना है तो। सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म मैंने देखा है ई प्लान का। ई प्लान एक सॉफ्टवेयर है जिसको अगर आप सीखते हो तो इजीली कहीं पे भी छोटी से छोटी जॉब तो जरूर पा जाओगे। उसके बाद आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो। जैसे एक बार एक जॉब लिया, आपको कोशिश करिए कि ई प्लान और इलेक्ट्रिकल कैड आप कॉलेज टाइम पे ही सीख के रखो। उसके बाद एक जॉब करो और जॉब करने के बाद आप पीएलसी स्काडा का कोर्स कर लोगे तो पीएलसी का स्काडा का कोर्स करते ही आपका जो कैरियर है ना ऐसे बूम कर जाएगा। उसके बाद स्काडा सीख लिया तो सीमेंस सीख लो, और भी ढेर सारी मशीनें हैं, लगभग तेईस मशीनें हैं जिनको आप अलग अलग करके सीख सकते हो। लेकिन सबसे पहले आप autocad, सॉरी इलेक्ट्रिकल कैड और ई प्लान को अच्छे से सीख लो। उसके साथ अगर टाइम लगा तो आप पीएलसी स्काडा प्रैक्टिकली अच्छे से सीख लो, तो आप डिजाइनिंग में बहुत ही अच्छे लेवल पे बेहतरीन पैकेज पे जा सकते हो। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स engineering कर रहे हो, ई ई या ई एन टी सी, या आप ट्रिपल ई कर रहे हो, इलेक्ट्रिकल एंड Electronics engineering, इन सब के लिए सबसे बेहतरीन है कि आप सबसे पहले coding बेस्ड सब सब्जेक्ट है तो आप अच्छे से सी प्रोग्रामिंग सीखना। सी प्रोग्रामिंग सीखने के बाद सबसे बेहतरीन जो सॉफ्टवेयर है, जो कोर्स आपके लिए हो सकता है, that is embedded. Embedded काफी लोगों को पता होगा। embedded सीखने के बाद अच्छे अच्छे इफेक्ट्स आप दे सकते हो, अच्छे तरीके से आप प्रोग्रामिंग कर सकते हो। तो embedded जो है सॉफ्टवेयर वो आपके करियर को बहुत ही अच्छे से ऊपर लेके जा सकता है। embedded अगर सीख रहे हो तो उसके साथ थोड़ी और चीजें सीख लेना, जैसे कि अगर आपने थोड़ा सा टाइम लगा तो आप बी एफ एक्स सीख लेना। बी एफ एक्स और python, python बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है इलेक्ट्रॉनिक्स engineering में। सो python और python के साथ embedded और सी प्रोग्रामिंग अगर आपने अच्छे से सीख लिया, और अगर आपको नेटवर्किंग में इंटरेस्ट है तो आपका एक छोटा सा सर्टिफिकेशन कोर्स होता है सी सी एन ए। अगर आपने सी सी एन ए अच्छे से सीख लिया तो बहुत ही अच्छे पैकेज पे एक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर जा सकता है। अगर आपको नेटवर्किंग और एडमिन में इंटरेस्ट है तो आपको क्या करना चाहिए, सी सी एन ए कर लेना चाहिए। अगर आपको लाइटिंग इफेक्ट, अच्छे अच्छे बी एफ एक्स इफेक्ट दिखाना है तो उसके लिए बी एफ एक्स के सॉफ्टवेयर सीख लो। आपको अच्छी अच्छी प्रोग्रामिंग, जैसे देखते हो सिग्नल पे थर्टी सेकेंड बाद सिग्नल बंद हो रहा है, खुल रहा है, इस तरीके की कुछ अलग अलग प्रोग्रामिंग्स आपको करना है तो। और देखते हो लाइटिंग के ढेर सारे लोग स्टार वगैरह जो मूवी में दिखाते हैं ना कि ये लाइट जल रही है, फिर ये लाइट बंद होकर दूसरी लाइट जली, इसके लिए आपको embedded सिस्टम अच्छे से सीखना पड़ेगा। अगर embedded सीख लिया, समझ नहीं सकते हो आप बड़ी सिटीज़ में कितना ज़्यादा embedded का स्कोप है। तो दोस्तों ये कोर्स आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। अब बात करते हैं लास्ट में ComputerScience और I T के स्टूडेंट्स के लिए। उनको सबसे पहले अपने फर्स्ट ईयर में अच्छे से सी प्रोग्रामिंग पे पकड़ होना चाहिए, सी, c++ इतने अच्छे से कर लेना चाहिए कि कोई भी प्रोग्राम के लिए दो मिनट में लॉजिक लगा के कंप्लीट सोल्यूशन दे सके। कोई भी प्रोग्राम रन करना है तुरंत वो लॉजिक लगा के रन कर सके। उसके बाद उनको सेकेंड ईयर में अपने को सेट कर लेना चाहिए कि मुझे किस डायरेक्शन में जाना है। कुछ लोगों को coding नहीं पसंद होती है तो उनके लिए सबसे बेहतरीन ऑप्शन होता है वेब डिजाइनिंग। आप वेब डिजाइनिंग में जाएंगे तो आपको अलग-अलग उसके सॉफ्टवेयर है, जैसे फोटोशॉप है, कोरल ड्रॉ है, इन सबको सीख के एच टी एम एल थोड़ा सीखना पड़ता है, सी एस एस सीखना पड़ता है। इनको सीख के थोड़ी अच्छे से आप वेब डिजाइनिंग के कोर्स कर सकते हो, वेब डिजाइनिंग में जा सकते हो। लेकिन अगर आपको ग्रोथ लेना है तो आप coding में जाइए और coding में थोड़ा सा अपने आप को सेट करिए। कैसे सेट करना है? सेट ऐसा करना है कि आप सेट करिए कि मुझे सी में के बाद किस में जाना है, java में। बहुत अच्छा कैरियर है आपको अगर java बेसिक्स और java एडवांस आप अच्छे से सीख लेते हो। अगर आपको java समझ में नहीं आती, आप ऑलरेडी कॉलेज में पढ़ रहे हो, java समझ में नहीं आती तो आप .net की तरफ जाओ। .net भी आपके लिए बहुत ही अच्छा एक लाइन हो सकता है, जिसको सीखने के बाद आप जो बड़ी बड़ी आप वेबसाइट देखते हो जिसमें बहुत बड़ी बड़ी कोडिंग्स होती हैं, ये सारी .net पे होती हैं। तो अगर आपने अच्छे से .net सीखा है तो भी आप java की तरह ही बहुत अच्छे तरीके से मार्केट में, जैसे आप देखे होंगे बहुत ढेर सारी कंपनियां जैसे tcs, ठीक है। जो भी सर्विस बेस्ड कंपनियां हैं सारी .net यूज करती हैं, उनको अगर आप यूज .net को अच्छे से सीख लिया तो आप सर्विस बेस्ड कंपनी में काफ़ी अच्छे तरीके से वहाँ पे अपने रोल को प्ले कर सकते हो। java पे भी सेम रहता है, बट java ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी यूज करती है, जैसे कि amdox है, जैसे कि गूगल है, ये सारे java को बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। इसके बाद लास्ट में दोस्तों, अगर आपको java भी समझ में नहीं आ रहा है, आपको P H P dot net भी समझ नहीं आ रहा है, तो आपको php का कोर्स करना चाहिए। php बहुत ही ईजी लैंग्वेज है। php को सीखते ही आप बहुत अच्छे तरीके से इजीली वेबसाइट्स वगैरह प्रमोट कर सकते हो, बना सकते हो अच्छे तरीके से। php अगर सीख रहे हो या कोई भी java या .net सीख रहे हो तो आप सी एस एस और एच टी एम एल को जरूर अच्छे से सीखना। अगर उनको अच्छे से आप सीख लोगे तो आपको वेबसाइट बनाने में बहुत इजी हो जाएगा। और अगर आपका करियर इन तीनों में भी आप नहीं सेट करना चाहते हो, मतलब php में भी नहीं जाना, .net में भी नहीं जाना, java में भी नहीं जाना, तो सबसे अच्छी लाइन मैं आपको बताता हूँ, that is Android या आईओएस। एंड्रॉयड और आईओएस ऐसा लाइन है जो बढ़ता ही चला जा रहा है। अगर आप इसमें करियर अपना सेट करते हो तो भी आप बहुत अच्छे तरीके से अपने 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 डोमेन पे बहुत अच्छे तरीके से पकड़ बना सकते हो। लेकिन इन सब के लिए सी की प्रोग्रामिंग जरूर लगेगी, चाहे एंड्रॉयड सीखिए चाहे आईओएस सीखिए। अब आपको इन चारों ऑप्शन में भी कोई भी ऑप्शन समझ में नहीं आता है तो मैं आपको बताता हूँ, वर्डप्रेस तो जरूर सीख लीजिएगा, क्योंकि वर्डप्रेस से एटलीस्ट आप फ्रेशर लेवल पे जॉब पा सकते हो। उसके बाद धीरे धीरे लैंग्वेज को सीखो और लैंग्वेज को सीख के आप आगे की ओर जा सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि ये भी मुझे समझ में नहीं आ रहा है तो I T वालों के लिए बहुत ज़्यादा ऑप्शन है। आप python को अच्छे से सीख सकते हो और python की प्रोग्रामिंग बहुत ईजिली कर सकते हो और उसमें भी बहुत ज़्यादा करियर को बूम कर सकते हो, क्योंकि ये सारी चीज़ें इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज की जा रही हैं। तो अगर आप इनमें करियर बनाते हो, किसी एक को अच्छे से पकड़ लो, पहले सी को अच्छे से पकड़ना है, सी प्लस प्लस को अच्छे से पकड़ना है, इसके बाद चाहे java को पकड़ लो, चाहे .net को पकड़ लो, चाहे आप php को पकड़ लो, चाहे आईओएस को पकड़ लो, चाहे एंड्रॉयड को पकड़ लो और चाहे आप python को पकड़ लो, इन सारे में आपका करियर बहुत ही अच्छे से हो सकता है। तो ये कुछ मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दिया। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन मेरा अच्छा लगा हो, चाहे आप सिविल के स्टूडेंट हो, चाहे मैकेनिकल को हो, चाहे इलेक्ट्रिकल को हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, तो मुझे यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा और बताइएगा कि हाँ सर ये ऐसा लगा मुझे। और आपको अगर लगता है कि कोई और एक्स्ट्रा कोर्स हैं जिनको सीख के अच्छे से इंडस्ट्री में आप चल सकते हो, तो भी नीचे हमें कमेंट में बताइएगा। मैं चाहता हूँ जितने लोग वीडियो देख रहे हो, जितने लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा, मतलब उन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट शो किया, तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट दे के जरूर जाएंगे और बताएंगे कि मुझे ये कैसा लगा। और साथ ही साथ जो civilengineering के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैंने Unique Civil Telegram group पे काफ़ी मटेरियल डालना स्टार्ट किया, स्टडी मटेरियल। सो प्लीज़ आप वहाँ से कनेक्ट हो जाइए और जो जो भी चीज़ें मैं देता हूँ उनको डाउनलोड करते जाइए, क्योंकि मैं वहाँ पे मैनुअल डिज़ाइन कैसे करते हैं वो देता हूँ, फाउंडेशन डिटेलिंग कैसे करते हैं वो देता हूँ, ये सारी चीज़ें हैं। आप ग्रुप में आइए फिर आपको समझ आएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं ग्रुप का लिंक दे दे रहा हूँ, आप डायरेक्ट जाइए और उसको ज्वाइन करिए। और ये वीडियो कैसा लगा इसका फीडबैक देना मत भूलिएगा। और अगर आपको लगता है कि और भी किसी टॉपिक्स पे वीडियो बनना चाहिए तो वो भी मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।